हलो एवरीबड़ी दिस दिग्राश सिंह राजपूत वेलकम टू मैंगे इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में पढ़ेंगे अब ग्रोइंग मेडिल क्लास एंविसेज़ेस एंड टू प्रिविलेज़ेस अब देखो यह एडिंग मेरी फेवरेट हो जात टीकों करना है कर equen कर रहा है जब कर रहा हो juga कॉन टीक तो वह प्रिविजि़ेस को एंडगा तो थर्ड लोवर बर्गलास था वह ओधा पाता था लेकिन जब थर्ड ए भी यह क्या होता है middle class emerge होती है तो this growing middle class will end the privileges of first state and second state. clear है? तो पुरा background समझो कि middle class कहां सा है? उपर से नहीं गिरिये कहीं से. ठीकिए वो उसी third state में develop होती है. कैसे develop होती है? वो चीज हम इस वीडियो में सीखेंगे और philosophers का क्या important role रहा? वो भी हम इस वीडियो में सीखने वाले है. clear हुआ? तो देखो, no doubt जो peasants और workers थे third state के जो आप लोगों को देखते हो तो third state के लोग क्या करते हैं? they have participated in revolt against increasing taxes and food scarcity. जो अभी हम पिछले दो वीडियो में पढ़ किया है? कि हाँ, treasury खाली होगी थी तो राजा ने मूर बना लिया था, tax increase करूँगा, ठीके, subsistence crisis था, जिसके चलते food commodities वगेरा के prices बढ़ना there was a struggle to survive among the people, ठीके, specifically among the poorest people, जो गरीब लोग थे, वो ज्यादा संघर्ष कर रहे थे यह स्थिति थी, अब इस स्थिति में क्या होता है, जिससे अगर आप देखोगे न तो यह पीजेंट और वरकर्स जब पार्टिसिपेट करते हैं, रिवाल्ट वगेरा में, तो बहुत ज़्यादा चेंज नहीं आता है, क्यों? क्योंकि they have, they have been not in a position to protest or to change their political and economic situations, ठीके, वो only a section within the third state became prosperous and educated, एक एक शब्द जो होता है, NCRT का, NCRT का एक शब्द आपने आप में बहुत बड़ा मिनिंग लेके चलता है, अगर उसको जैसे बैठ के पढ़ा जाए, मैं आज भी NCRT पढ़ता हो, तो मुझे अलग डाइमेंशन देखने को मिलता है, clear है, और मैं इस चीज इसको अच्छे से पढ़ते चलना हम जितना होगा आपको बताते चलेंगे और, ठीक है, तो यहां क्या हुआ कि आपने देखा पीजन्स और वरकर जो उन्होंने पार्टिसिपेट किया, ठीक है, बड़ियां पार्टिसिपेट किया, ठीक है किस चीज के अगेंस में तो जो पास रिसूर्स इस नहीं थे, लेकिन वो थर्ड इस्टेट में से ही, एक सेक्षिन ऐसा भी इमर्ज होगा, ठीक है, जो इस पूरी प्रोसेस में जो पूरे बदलते सरकम्स्टांसेंसे हैं, उनमें प्रॉस्परस होता है, और एजुकेटेट होता है, ठीक है, तो अब यहां एएक सिधह रास्ता हो गया, थिकाये, तो वो समझना है, तो 件ives हूगा, जो प्रॉसपरस है, तो बहुत है, तो अपनी चीज होगा, सब्सिस्टेंस क्रैसिज है ट्रेजरी खाली है थर्ड इस्टेट के उपर पहले से प्रेशर एक टेक्स बढ़ा दिया जाएगा और तो यह बैग्राउंट था अब देखो क्या होता है तो प्रॉस्परस कौन बना तो अगर हम बात करें तो जिसे मर्चेंट्स ट्रेडर्स ला फस्टेट सेक्ट सब्सक्राइब था तो उसमें आपको एक चीज़ देखना होगा कि थार्ड स्टेट में सभी तरह के लोग थे ठीकर रिच पीजन्स और वर्कर सब्सक्राइब तो थोड़े पैसे वाले लोग भी थे और जो थोड़े पैसे बनाया तो मर्चेंट्स ट्रे वह जो तो तो वो जो गरते न तो वह और दो मर्चेंस अपना देश खोड़ो के बाहर दूसरे देशो में और सी में जाने लगे और इसी इंडिया कमपनी का आना ये सारी चीजय हो रही है ठीके क्यों जाया रहे है वह ट्रेड के लिए जा रहे हैं ठीक तो अब वहीं लोग क्या करेंगे मर्चेंस ट्रेडर्स जब यह Overseas Trade के लिए जाएंगे ठीक है गुड्स को इमार जोड़ी थी उसमें कौन लोग थे और मिडल क्लास के लोग प्रॉस्परस कैसे हुए आगे ने अब दिखती बात है क्या हो रहा है है आप फेकि वह स्पाइस का ट्रेड करें टेक्स्टाइल का ट्रेड करें कॉलोनी जा रहे हैं प्रोडक्स को बाट रहे हैं वहां से प अच्छा में इन्वेश करेंगे और कसा साथ अच्छा सीखेंगे तो एड्युकेटर सेक्षण मैं जो प्रोसपर शेक्शन है इस प्रोस्परस सेक्षिं कि अब अठावी जब को पढ़ाएंगे वो ठीक है एडूकेट करेंगे जब तो अब जब एडूकेटेड होगा ना एडूकेटेड थर्ड स्टेट का इंडिवीजियोल होगा समझना थार्ड स्टेट में बदला वारा है मिडल क्लास ग्रोइंग मिडल क्लास जो अभी एंड टूप्रेलिग्स पर ग्रोइंगे तो ग्रोइंग मिडल क्लास जो है वो कैसे ग्रोव कर रही यह समझ में यह यह प्रॉस्परास मतलब हो गए तो अब ना यह गरीब में रह गए बहुत ज्यादा लोगर स्टैटा में और ना यह फॉस्ट इस्टेट और से निस्टेट के बराबर में जाके सब्सक्राइब तो एडुकेटेटेट मिडल क्लास जो आई ना दे बिलीव देट लो ग्रुप इन सोसाइटी शुट भी प्रिविलेश बाइब तो एंड टू प्रिविलेजिस अब समझो तो जब वह एडुकेटेटेट होने लगे जो लोग थे मिडल क्लास के साथ में पै राशनल बनते हो आपके पास रीजन आता है वही चीज़ यह हो रहे है ठीक है तो दे बिलीव देट नो ग्रूप इन सोसाइटेट शुट भी प्रिविलेश बाइब बर्त उन्होंने देखा कि हमारे भी दो हाथ यह फॉर्स एट में जो क्लर्जी उसके भी दो हाथ नोगल क्लास के लोगों ने ठीक है तो ग्रोइंग मिडिल क्लास एड़ प्रॉस्परस थी एडुकीटेट थी समझ में आ रहे है ना अब क्या होता है तो आप परसन सोशल पोजिशन मस्ट डिपेंड ऑन इस मेरिट उन्होंने इस चीज़ में विश्वास जता है क्या कि कि किसी को इस तरह से प्रिविलिजेज बाइब बर्थ ना दो इस चीज़ की डिमांड करी डिमांड दी सोसाइटी बेज़ ओन फ्रीडम एन एक्वल लॉज एंड अपर्चिनिटीज फॉर आल उन्होंने देखा कि जब प्रिविलिजेज सिर्फ फर्स्ट स्टेट और सगने स्टेट के लोग इंजोई कर रहें तो सारे उपर्चिनिटी सारी चीज़ें उन्हीं को मिल गई है ना तो उन्होंने किस चीज़ की डिमांड करी सोसाइटी ऐसी हो जो जहां फ्रीडम हो एक्वैलिटी ओफ लॉज अब देखो क्या हो रहा है कि यह सारी चीज़ अचानक से सर उपर से आई कि उनके दिमाग में नहीं यहां पर क्या हो गया कि यह लोग पढ़ाने वाले जो थे यह लोग बताने वाले मतलब इस तरह के आईडियास बताने वाले जो लोग थे उनका एक बहुत बड़ा रोल रहा है और इस तरह के आईडियास किसने बताये किस तरह ने इस तर बनता है तो किसी भी तरह से बन सकता है कि हाओ डिट अ मिडिल क्लास इमर्ज इन यूरोप ठीक है इन दी लेट 18th century या फिर कह सकते हैं वह डिटी ग्रोइंग मिडिल क्लास इमर्ज इन ओल्ड रिजीम में सकता आपका कि स्टेटमेंट्स देंगे इन में से कौन सा फैक्ट है जिस जो इस पॉंसिबल था मिडिल क्लास के इमर्जेंस में यह नहीं था तो कुश्यन वही वाली बात है बहरूपया है कहीं से भी आ सकता आपको पॉइंट पकड़ना होगा बस ठीक है आपको तो यह सारी कहानी चल रही है तो देवर इंस्पार बाइदी फिलोसो सब्सक्राइब बात करें तो सबसे पहला सवाल से फिलोसफर कौन है तो फिलोसफर एक वह इंसान जो अपनी फिलोसफी देता किसी भी एक इशू पर किसी एक आईडिया पर किसी एक सिच्वेशन पर एक इसांपल आप देखेंगे तो हमने क्या कहेंगे बुद्धी जीव वह बुद्धी जीव जिनोंने क्या किया जिनोंने अपना एक नजरिया दिया है अगर हम बात करें कि हां पर आप यहां पर यहाप आप start किया तो reason कहां से निकल क्या है philosophers ठीक है तो वह घुद्धी जीव थे जिन्होंने चिदो को एक नजरिया दिया ठीक है और उनके idea जो आप मतलब अजब आप तो एक आईडिया देते हो आप एक सकते हो एक ग्यान की बाद बता देते हो तो वह क्या होता है कि वह तरह से नॉलेज बन जाता है वह और नॉलेज ही क्या होगा education के form आगे बढ़ता है तो जो educated middle class आएगी ना वह कहां से educate होती है तो educate इन्ही philosophers का idea से तो होती है तो philosophers का बहुत इंपोर्टन रहा है दे गेव दी आइडिया विच मेड दी foundation for revolution ठीके क्रांथी आती है दिखती बाते की क्रांथी में हो क्या किया उन्होंने बैस्टायल को पुरी तरह से तो फोर दिया लेकिन वो तो क्या immediate cause दिख रहा है लेकिन उसके पीछे जो आइडियास बिल्डप हो रहते जिन्होंने उस क्रांथी को जनम दिया उस revolution को जनम दिया वह कहीं न कहीं philosophers का आइडियास थे ठीके तो philosophers have played a very important role in french revolution you have to understand and connect these points ठीके इन पॉइंट को गरम बात करें तो जॉन लॉग ने अपने work में ठीके इन इस work two treaties of government इस book में उन्होंने क्या क्या idea दिया है he sought to refute the doctrine of divine and absolute right of the monarch क्या और देखो समझना तो philosophers के क्या रोल थे बहुत इंपॉर्टेंट रोल थे देगे इव दी आइडिया for revolution तो जॉन लॉक क्या कहते हैं अपनी बुक में two treaties of government में उन्होंने ये कहा कि देखो राजा है अच्छा है बढ़िया है अपने घर में हैं लेकिन क्या है आप ये मान के चलो कि उसके पास जो doctrine of divine and absolute right जॉन लॉक अपने ideas को as a philosopher ऐसे पिछ करते कि ये तो गलत है ना कि मोनार को आप divine राइट देरो कि भगवान ने राइट देके रहे हैं divine कुछ नहीं होता है यहां पे भगवान ने किसी को राइट देके नहीं पहुचाया है सबके समान अधिकार सबका समान हग होना चाहिए में जब एक स्टेट में आप साथ मेरे रहों तो इस तरह का आईए जब उनोंने पिछ किया तो यह कहीं ना कहीं किसको समझ में आया उस educated middle class को समय में जो क्या कर रही थी जो सहर रही थी first state or second state को वर डिमांडिंग फॉर दी end of the privileges of first state and second state getting the idea connect कर पारो मेरी बात को ठीक है अब यह ऐसे और भी फिलोसफर्स थे तो जीन जैक रूजो ठीक है तो अगर रूजो की बात की जाए तो इन इस वर्क और सुशल कॉंट्रेक्ट इस आईडिया और सुशल कॉंट्रेक्ट सुशल कॉंट्रेक्ट में जीन जैक क्या राज जी घूंट्रेक्ट थैक्र burgी झालट चोंट्रेक्ट सुशल कॉंट्रेक्ट महों इसी को कंटिनियू क्या कि रğजा के डिवाइन और एप्सलue meteor नहीं होना चाहिए सही बात है very good John Locke ठीक है रूजो क्या कहते है आगे add-on क्या करते हैं तो जिसे आइडिया पर add-on ऐसा करते हैं वो यह कहते हैं कि ठीक है हमें यह तो समझ में आ गया कि divine और absolute right नहीं होना चाहिए तो फिर कैसे काम चलेगा तो एक contract होना चाहिए जनता के बीच में और जो rule कर र करेंगे decision में वह आम जंता के representatives होना चाहिए दोनों एक contract से काम करें तो इस आइडिया ऑफ social contract ठीक है ही ही कह सकते है कि ही campaign for equal voting rights and democratic government कि सब को समान voting rights मिले एक government जो बने तो contract पे contract के बेस्ट पे बने ठीक है एक democratic government बनना चाहिए तो दिस वाज दी आइडिया गिवन बाई ने भी एक बहुत important idea दिया ठीक है तो Montescue की जो book है the spirit of laws spirit of laws में Montescue क्या बताते देखू ठीक है तो in the spirit of laws Montescue gave the idea of division of power within the government between the legislative executive and judiciary जो आज आप देखते हो आप civics में पढ़के आँ छोटी classes में connect करो ऐसे क्या है कि आज आप देखते ना कि हमारे क्या है division of power एक executive body होती है जो क्या करती है decisions को execute करती है एक legislative body होती है parliament में जो क्या करती है laws बनाती है एक judiciary होती जो यह देखती कि कुछ गलत ना हो रहा हो executive or legislatures जो अपनी boundary में रहके काम कर रहे हो तो यह power को divide किया तो उसी तरह से क्या है उस समय पे यह idea देने idea कहां से हुए ठीक है तो उस तरह से क्या है Montesky एक philosopher थे जिन्हों ने क्या कहा कि ने एक state जो है तो चलो state भी बना लिया आपने social contact के basis पे तो उसमें क्या है division of power होना चाहिए कि एक इंसान के पास power ना हो तो division of power जो है ठीक है अब देखो यह सारी जो फिलोसफर से तो अलग-अलग time period में अलग-अलग तरह से idea दिया है बाकि मैं आपको connect करके बता रहूं सारी चीज़े तो he gave the idea of division of power within the government between the legislature legislature executive and judiciary तो और यही जब क्या होता है कि 76 में अमेरिका इंडिपेंडेंस पाल लेता ना ब्रिटेन से तो इन फिलोसफर्स का आइडियास को फिर ऐसे इंकॉर्परेट किया जाता है अलग-अलग political system में तो आप देखते हो कि अमेरिका की जो मतलब जो 13 कॉलनिस थी जो अजादी पार का जो आइडिया है वो मॉंटेस्क्यू के आइडिया से मतलब मॉंटेस्क्यू की फिलोसफी को इंकॉर्परेट करते अपने कॉंस्ट्यूशन में अमेरिका यॉनाइटेन स्टीट्स आप देख रहे हो कि यहां पर हमने जो अभी समझा क्या समझा पीछे मैं देखा कि एक मिडिल क्लास जो है तो जो प्रॉस्परास है जो एडिकीटेड है ठीक है प्रॉस्परास थी तो वो क्या कर सकती थी देखे इन कुष्यन अब उनके पास पोजिशन थी निया कि सवाल पूछ सकते और सवाल पूछने कि लिए सिर्फ पैसा दरू ही नी था ग्यान भी होना च इंडिविजल्स ने ठीक है जिनके अंदर किया जिनको ग्यान की प्राप्ति हो गए एक तरह दर कह सकते जो बुद्ध बन गए ठीक है तो वह एनलाइटेड इंडिविजल्स जो थे उन्होंने अपने जो एडियाज दिये ना उन आइडियास का इंपेक्ट क्या हुआ आखें बंद कर लेते क्यमें तो कर लेता हूं अब को यहाँ लेकिन जो बार बर बोल रहा है पीछे जो चार पांच लोग बैठें जो लाइन में खड़ें कि हां इनके बाल कटेंगे ता मेरी भारी आएगी तो जो भी बात चल रही होती दिसक्शन चल रहा होता तो इसका तो उसी तरह से क्या है कि जो पॉब्लिक फ्लेसस थी कुल मिला के सैलोंस हो गए ठीके कॉफी हाउसे तो यहां पर क्या होने लगा यहां पर मुद्दा होना चाहिए नहीं कुछ डिसकर्स करने का वर्ल डिक चल रहा है तो हम क्रिकेट की बात करेंगे ठीके वैसे अब प्रिविलेजस ठीके कुछनिंग दी प्रिविलेजस और फॉर्स फर्स एट स्टेट एंड टूदी प्रिविलेजस क्लिया अब क्या होता था कि जो पालिक नहीं पाते थे लिट्रेट होते थे तो इस वर फ्रिक्वेंटली रेड रीड अलाउट एंग्रोप्स फॉर्टी अब तो फॉर्ट रीड एंड राइट तो पर के सुनाया जाता था अधिकतर का पॉब्ली प्रिविलेजस में जो लोग पढ़े या लिक नहीं सकते थे इलिटरेट पॉपलिशन के लिए अगे नसान में तो यह सारी स्थिती हो रही थी तो इस तरह से एक मिडल क्लास इमर् करने की पॉजिशन में थी तो जब यह सारे एवंट करेक्स करते हो तो इसका कंसीक्ट आपको समझना वहाँ बहुत अची तरह से की पूरा का पूरा मैंने आपको सेटप बता दिये कि सुसाइटी में क्या चल रहा था फ्रेंच सुसाइटी कैसी थी क्या सिच्वेशन थी अब उस situation में Lewis 16 ने ये plan कर लिया था कि वो tax बढ़ाने वाला है अब क्या हो रहा है कि लोग aware थे philosophers के ideas थे उनके दिमाग में they were demanding की privileges खतम हो यहाँ पर आप और privileges का इस्तमाल करना चाहरे हो मतलब आप खुन चूस रहे थे एंड प्रोटेस्ट अगेंस दी सिस्टम आफ प्रिविलेजेस जब लुई 16 ने ये कदम उठाने का सूचा तो उसके परिणाम क्या आएंगे आपको सारी चीजे समझ में आई और आप कनेट कर पाये हैं ठीक है और यहां क्या होता है यहीं रेवलिशन आता यहीं उसे गादी छोड़ना पड़ती है तो रेवलिशन आउटब्रेक कैसा होता है वो हम नेक्स टॉपिक में पढ़ेंगे तो एक हमारा जो ब्रॉड हेटि इसी तरह से सभी सब्जेक्स चैप्टर्स टॉपिक सब्टॉपिक सबकुछ सिस्टेमाटिक वे में वीडियो लेक्ट्र के फॉर्मैट में अविलेबल है जिने आप बहुत आसानी से देख सकते हैं यह सभी वीडियो लेक्ट्र यूट्यूप चैनल पर अविलेबल हैं सेपर सब्चक करो आपके सामने और वीडियो करो अपना सिलिबस ने जूनियर सोग में मिलते एक अगले topic के साथ, till then stay connected keep learning, thank you, thank you very much